हाँ, कैसे हो यारो, देश के प्यारो। दोस्तों, एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है और जो हिंदू भाई हैं उसके लिए बैड न्यूज़ हो सकती है, क्योंकि हिंदू भाइयों आप लोग भी तैयारी कर लीजिए, एक ना एक दिन आपको भी हिंदू धर्म छोड़ करके कोई दूसरा धर्म अपनाना पड़ेगा। अभी जिस तरह से एक एक करके हिंदू धर्म को छोड़ करके दूसरे धर्म में जा रहे हैं, तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं कि बिहार में बीजेपी की हार पक्की है और ये भी बताऊंगा सैकड़ों हिंदुओं ने अपना हिंदू धर्म को छोड़ा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि ऐसा अगर चलता रहा तो कुछ दिन बाद, कुछ सालों बाद सारे हिंदू हिंदू धर्म को छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि इसमें बताने वाला हूं कि जगह-जगह बीजेपी नेता पीट रहे हैं, कहीं पर गोबर फेंक कर बीजेपी नेता को मारा जा रहा है तो कहीं गाली देकर बीजेपी को भगाया जा रहा है। योगी आदित्यनाथ, आप जानते होंगे, बहुत ही शक्तिशाली बीजेपी के मुख्यमंत्री हैं यूपी के। तो वो योगी बिहार में आए भाषण देने, तो लोगों ने स्वागत किया, पता है, माँ बहन की गाली दे करके, हालांकि गाली नहीं देनी चाहिए थी, तो गाली दे करके स्वागत किया और गाली दे करके मुर्दाबाद माइक से बोल रहा है योगी आदित्यनाथ जिंदाबाद, तो इधर जनता बोल रही है मुर्दाबाद मुर्दाबाद, और गाली दे करके भगा दिया। और यही योगी जो यूपी के सीएम हैं, यही योगी के कारण वहां के सैकड़ों हिंदुओं ने परेशान होकर के, योगी से परेशान होकर के, योगी ने इतना प्रताड़ित किया, इतना सताया वहां के हिंदुओं को कि मजबूरन उनको धर्म परिवर्तन करना पड़ा, हिंदू धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म अपनाना पड़ा। तो दोस्तों अब आते हैं मुद्दे की बातों पर। तो मुद्दे की बात यह है कि बिहार में बीजेपी की हार पक्की है। अब क्यों पक्की है ये जानना आपके लिए सबसे ज़रूरी है। तो देखिए, जिस तरह से किसानों के खिलाफ बिल पास करके, कानून बना करके किसानों को परेशान किया, दिल दुखाया और किसानों के ऊपर लाठी बरसवा करके लाठी से पिटवाया नरेंद्र मोदी ने, बीजेपी सरकार ने। अब क्या वो किसान बीजेपी को वोट देंगे? नहीं देंगे। और जितने सारे युवा हैं इस देश में, बिहार में है या चाहे जहां भी हैं, उनको रोजगार देने की बात कह करके रोजगार छीन लिया। अब क्या वो युवा बीजेपी को वोट देंगे? नहीं देंगे। बिहार के चुनावी भाषण में एनआरसी लागू करने की बात कह करके सारे हिंदुस्तानियों का दिल दुखाया, नागरिकता जाने की बात कही गई, तो क्या हिंदुस्तान के जो पढ़े लिखे समझदार हैं, जो नागरिक बने रहना चाहते हैं हिंदुस्तान में, क्या वो बीजेपी को वोट देंगे? नहीं देंगे। इसी तरह एक एक करके सबों का दिल दुखाया है बीजेपी की सरकार ने। इसीलिए यही कारण है कि बीजेपी जैसे ही गांव में घुसते हैं, बीजेपी के ऊपर हमला करते हैं, गोबर से मारते हैं, गाली देते हैं। और पोस्टर देख सकते हैं, पोस्टर भी चिपका दिया है कि बीजेपी नेता यहाँ पर आना मना है, गांव में घुसना मना है। तो दोस्तों, कुल मिला करके मैं ये कहना चाहता हूँ कि बीजेपी की जितने नेता हैं बिहार के अंदर, गांव में घुसना, घर से भी निकलना मुश्किल हो चुका है। तो वहाँ की जनता बीजेपी को कैसे वोट देंगे? कोई वोट देने वाला बचा ही नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि बीजेपी की हार बिहार में पक्की है।